हेलो एवरीवन, तो लास्ट लेक्चर में स्टूडेंट्स हमने किया था matrix क्या होती है और उससे रिलेटेड कुछ टाइप्स की थी जो on the basis of number of rows और कॉलम के बेस पे था। या आप बोल सकते हो हमने रेक्टेंगल matrix के बारे में किया था और उसकी कुछ टाइप्स देखी थी जैसे कि कॉलम matrix और रो matrix. ठीक है, तो आज हम करेंगे position of elements in a matrix, कि जब आपको कोई matrix दे दी जाए, मान लो मैं एक matrix ले रहा हूँ one two three four five six seven eight nine, ये मैंने एक matrix ली थ्री क्रॉस थ्री की। ठीक है जी, अब आपको बोला जाए कि जो यहाँ पे एट, एट एलिमेंट पड़ा है ये, इसकी पोजीशन बताओ इस matrix के अंदर। तो आप क्या चेक करोगे कि सबसे पहले आप इसकी रो चेक करोगे कौन सी रो के अंदर है, फिर चेक करो कौन से कॉलम के अंदर है। तो आप चेक करोगे कि रो फर्स्ट सेकंड थर्ड, जो एट्थ इस एट एलिमेंट की बात कर रहे हो वो कहाँ पे है, सेकंड ओ सॉरी थर्ड रो पे, थर्ड रो में है। कॉलम की बात करोगे तो first column and second column, second column में है। ठीक है जी, यानी कि जो इसकी पोजीशन आप नोट आउट करोगे वो क्या बोलोगे, थर्ड रो सेकंड कॉलम। ठीक है, तो पोजीशन के लिए हम यहाँ पे स्मॉल लेटर ए या बी, जो आपकी मर्जी है, जो भी लेटर आप स्मॉल लेटर यूज़ कर सकते हो, उसके <clears throat> नीचे थ्री क्रॉस टू ये एलिमेंट आपका क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह से आपको बोला जाए कि आप ए टू थ्री एलिमेंट बताओ, यहाँ पे क्रॉस का यूज़ नहीं करेंगे हम, डायरेक्टली थ्री टू इस तरह से ऑर्डर में लिखा जाएगा। पहले वो कौन सी रो में है, फिर कौन से कॉलम में आ रहा है। ठीक है, अब आपको बोला जाए कि आप मेरे को ये बताओ ए टू थ्री एलिमेंट, यानी कि एक ऐसा एलिमेंट जो सेकंड रो में है वो थर्ड कॉलम में है। तो पहले हम क्या जाएंगे, सेकंड रो में जाएंगे, ये सेकंड रो है, फिर जाएंगे सेकंड कॉलम में। तो आप देख सकते हो ये सेकंड रो, ये सेकंड कॉलम, तो कौन सा एलिमेंट आएगा, फिफ्थ फाइव आ जाएगा। ठीक है जी, इसी तरह से आपको बोला जाए ए थ्री वन, तो ए थ्री वन का मीनिंग पहले हम जाएंगे थर्ड रो में और फिर जाएंगे फर्स्ट कॉलम, यानी कि थर्ड रो ये है, इसमें फर्स्ट कॉलम कौन सा है ये, तो third row first column element आ जाएगा आपका सेवन। ठीक है जी, जनरली अगर आपको नोट आउट करना हो तो आप नोटेट करोगे ए आई जे से, जहाँ पे आई क्या है, रो, ठीक है, एंड जे क्या है, कॉलम, कि जो आप एलिमेंट पता करना चाह रहे हो वो कौन सी रो में या कौन से कॉलम में है, ये आपने ध्यान रखना है। अब इससे जो रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं वो क्या बोला जाएगा कि आपको बोल दिया जाएगा कि जो ए आई जे है एलिमेंट की जो पोजीशन है वो आप किस तरह से एक ऑर्डर एक रूल दिया जाएगा कि I plus J by two, ये बोल दिया जाए कि आप क्या करो, matrix फॉर्म करो, फॉर्मेशन ऑफ matrix. ये हम प्लस टू में भी कर चुके हैं लेकिन बिल्कुल बेसिक से चल रहे हैं तो ये अब ज़रूरी है आपके लिए भी जानना। तो ए आई जे अगर आपको दिया जाए I plus J by two और आपको बोला जाए कि आप मेरे को थ्री क्रॉस टू की एक matrix <clears throat> बना के दिखाओ, तो आप लिखोगे इससे, यानी कि आपको matrix बनानी है थ्री क्रॉस टू जिसके अंदर थ्री रोज और टू कॉलम हो। तो हमें पता है जब आपने थ्री क्रॉस टू की matrix बनानी है तो उसके अंदर एलिमेंट्स क्या-क्या होंगे। पहला एलिमेंट्स क्या होता है, first row first column A one one, फिर ये फर्स्ट रो ही है, ये भी फर्स्ट रो है, ठीक है जी, लेकिन कॉलम दो रखने हैं अपने को, तो एक कॉलम दो कॉलम हो गया, तो first row and second column. इसी तरह से second row first column, second row second column, third row first column, third row second column. तो इस तरह से आपकी क्या बन जाएगी, थ्री क्रॉस टू की matrix बन जाएगी। अब बोला जा रहा है कि ये अगर आपको ए आई जे दिया जाए तो आप हमें matrix बना के दिखाओ। तो हम क्या करेंगे, जो ए वन वन एलिमेंट है, यानी कि ए वन वन कैसे निकालोगे, आई की जगह आपका वन है, ए आई जी कंपेयरिंग करो, आई की जगह क्या है वन, जे की जगह क्या है, यानी कि कौन सी कॉलम में है वो, वो भी वन है, तो बाई टू तो ये कितना आ जाएगा वन, यानी कि जो ये, ये एलिमेंट होगा वो आपका वन आ जाएगा। इसी तरह से अगर आपको बोला जाए या आप बना सकते हो, मैं रेंडमली वन थ्री वन उठाता हूँ, यानी कि आई की जगह क्या आ गया आपका थ्री आ गया, जे की जगह क्या आ गया वन आ गया, बाई टू, यानी एलिमेंट क्या निकल के आएगा टू, यानी कि ये जो आएगा एलिमेंट वो आपका टू निकल के आएगा जब आपको ए आई जे के बारे में बता दिया जाता है, इन्फॉर्मेशन दे दी जाती है, ठीक है जी। तो position of elements से रिलेटेड जो पहला क्वेश्चन बनता है वो यहीं से बनता है। या तो बोल सकता है कि ये पोजीशन पे कौन सा एलिमेंट पड़ा है वो बताओ, या आपको एक पर्टिकुलर एलिमेंट्स दे के पूछ सकता है कि इसकी पोजीशन बताओ, या फिर आपको <clears throat> formation of matrix के लिए भी बोल सकता है, ठीक है जी। तो ये आपके position of elements in matrix से रिलेटेड क्वेश्चंस बन सकते हैं, ठीक है।
अब हम बात करते हैं कि कल हमने रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स और Square Matrix के बारे में बात किया था, तो आज हम करेंगे नेक्स्ट जो टॉपिक रहेगा हमारा Square Matrix की टाइप्स कौन-कौन सी हो सकती हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट टॉपिक स्टूडेंट हम करते हैं Square Matrix की टाइप्स के बारे में, ठीक है। तो Square Matrix क्या होती है वो हमने डिस्कस कर लिया था लास्ट लेक्चर में कि जिसमें नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स क्या हो जाएं इक्वल, उस मैट्रिक्स को हम क्या बोल देते थे, Square Matrix. यहाँ शेप बेस पे भी हमने देखा था कि आप बाउंड्री पॉइंट्स को जब आप ऐड करते हो, मिलाते हो बाय ए लाइन सेगमेंट, तो वहाँ से जो शेप आ रही थी वो हमारी क्या आ रही थी, स्क्वायर की, तो उनको हम क्या बोल देते हैं, Square Matrices, ठीक है। अब बात करते हैं मेनली टाइप्स कौन-कौन सी आप इसमें डिस्कस करोगे। तो सबसे पहली टाइप जो आएगी इसमें आएगी diagonal matrices. तो जब आप जब भी diagonal matrices की बात करोगे तो सबसे पहले वो क्या होनी चाहिए, Square Matrix. इसका रीजन भी जान लेते हैं कि diagonal matrices केस में हम Square Matrices ही डिस्कस करेंगे, वो देखते हैं, ठीक है। तो मैं एक Square Matrix ले रहा हूँ टू क्रॉस टू की, मान लो सेवन एट वन थ्री। एक मैं ले रहा हूँ यहाँ पे रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ये, ये आपकी इसमें टू रोज हैं और थ्री कॉलम्स है, ठीक है जी, ठीक है। अब हमें क्या करना है, डायगोनल्स क्रिएट करने हैं। डायगोनल क्या होते हैं, एक लाइन सेगमेंट होता है जो कॉर्नर पॉइंट्स को मिलाने से बनता है, ठीक है जी। अब यहाँ पे क्या है, जैसे कि हमने रेक्टेंगुलर के अंदर भी देखा होता है डायगोनल इस तरह से कॉर्नर पॉइंट्स को मिलाते हो, इस तरह से स्क्वायर में भी बनता है, ठीक है। लेकिन जो मेन जो बात हमें करनी है वो हमें बात करनी है प्रिंसिपल डायगोनल की। कौन से की, प्रिंसिपल डायगोनल। बस यही डिफरेंस है कि हम Square Matrix पढ़ते हैं डायगोनल में, क्योंकि जब हम diagonal matrix डिफाइन करेंगे तो हम बात करेंगे प्रिंसिपल डायगोनल की। प्रिंसिपल डायगोनल क्या होगा कि आप ए वन वन, ए टू टू जितना भी ऑर्डर है up to A N N, यानी कि अगर आप एन क्रॉस एन की मैट्रिक्स आपने ले रखी है तो ऐसे पोजीशन वाले एलिमेंट्स को आप लाइन सेगमेंट से मिलाओ जिसके अंदर आई यानी कि रो और कॉलम सेम है। यानी कि अगर आप first row first column position वाला एलिमेंट उठाओगे, ये वाला देखो, फिर सेकंड रो सेकंड कॉलम वाला एलिमेंट उठाओ ये, फिर आगे अगर हायर ऑर्डर किया है तो थ्री थ्री वाला उठाओ, यानी जिसकी पोजीशन थ्री रोज थ्री कॉलम में आ रही है, इस तरह से आप बोल सकते हो, ठीक है। तो इन एलिमेंट्स को मिलाने से जो डायगोनल बनता है उसको हम बोलते हैं स्टूडेंट्स प्रिंसिपल डायगोनल। लेकिन खास बात अभी रुको, कि आप इन एलिमेंट्स को बनाओगे तो वहाँ से एक डायगोनल मिलेगा, ठीक है। Square Matrices के अंदर और रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स के अंदर जो डिफरेंस होगा मेनली वो आपका रहेगा एलिमेंट्स के ऊपर चलते जाना है। देखिए यहाँ आप मिला सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे आप मिलाओगे वन फाइव को मिला सकते हो, टू सिक्स को मिला सकते हो, वन और सिक्स को नहीं मिलाना क्योंकि इनके बीच में एलिमेंट नहीं आ रहा, ठीक है। ये ध्यान रखना, ये बीच का मेन डिफरेंस है, क्योंकि अगर आप जो प्रिंसिपल डायगोनल डिफाइन करेंगे वो हम क्या बोलेंगे कि इन सेम पोजीशन वाले जिसकी रो और कॉलम सेम है उन एलिमेंट्स को आप मिलाते हो तो आपको जो डायगोनल बनता है उसको हम प्रिंसिपल डायगोनल बोलते हैं Square Matrix के अंदर, क्योंकि वो क्या कर रहेगा, इस एलिमेंट्स को जो ये लाइन लगाओगे, लाइन सेगमेंट लगाओगे, ये दोनों साइड इसके अबव बिलो दोनों साइड क्या होंगे, नंबर ऑफ एलिमेंट्स सेम हो जाएंगे, तो उसको हम बोलते हैं प्रिंसिपल डायगोनल। जैसे कि अगर आप यहाँ एक एग्जांपल और लें, one nine seven six five four three two one, ये तो यहाँ पे देखो A one one, A two two, A three three सबको मिला दिया हमने, क्योंकि बीच में एलिमेंट पड़ा था तो मिला दिया, यहाँ पे हम नहीं मिला पाएंगे। अब जो ये लाइन सेगमेंट है, इधर थ्री एलिमेंट्स आ रहे हैं, इधर भी थ्री एलिमेंट आ रहे हैं, तो Square Matrix के केस में हम इसको क्या बोल देते हैं, प्रिंसिपल डायगोनल। अब बात करते हैं diagonal Matrices क्या होती हैं। A matrix, a Square Matrix, ठीक है, पहले क्या square, a Square Matrix in which, in which all elements, all elements are zero, सभी के सभी एलिमेंट्स क्या हो जाएंगे, zero except principal diagonal element, principal diagonal element, elements. यानी कि एक matrix को आप diagonal Matrix तभी बोलोगे, सबसे पहले वो क्या होनी चाहिए, Square Matrix, फिर उसके प्रिंसिपल डायगोनल <clears throat> को देखो, अगर प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट्स को छोड़ के बाकी सभी के सभी एलिमेंट्स क्या हो जाएं, जीरो, तो उस matrix को हम क्या बोल देते हैं स्टूडेंट्स, diagonal Matrix. एग्जाम्पल के लिए one nine eight seven six four three two one, इसमें देखो ये एलिमेंट पहले तो क्या है, इनके बारे में कुछ नहीं बोला कि कंडीशन क्या रख दी कि जो अदर देन this है, प्रिंसिपल डायगोनल के अलावा जो एलिमेंट्स हैं वहाँ जीरो होने चाहिए। क्या कर देंगे, यहाँ भी जीरो, यहाँ भी जीरो, इधर भी, ठीक है। तो अब इस matrix को हम क्या बोल देंगे, डायगोनल, क्योंकि हमारी जो कंडीशन है डेफिनेशन की वो हमारी सेटिस्फाई हो गई। क्या थी वो, कि इस प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट्स को छोड़ के सारे के सारे एलिमेंट्स क्या हो जाएं, जीरो। ठीक है, तो ऐसी मैट्रिसेस को हम क्या बोल देते हैं, diagonal Matrices. तो ये Square Matrix की टाइप थी। अब diagonal matrix के अंदर भी हम क्या कर सकते हैं, इसके सब टाइप्स पढ़ सकते हैं। तो इसके अंदर ए जो टाइप हम पढ़ेंगे diagonal matrix के अंदर, वो हम स्टडी करते हैं Scalar Matrices के बारे में। क्या होगी, Scalar Matrix. अब देखो डायगोनल के अंदर हमने क्या किया कि जितने भी प्रिंसिपल डायगोनल के अलावा जितने एलिमेंट हैं उनको जीरो कर दो, यानी कि इनके ऊपर कोई कंडीशन नहीं थी कि प्रिंसिपल जो डायगोनल है, जो प्रिंसिपल डायगोनल के अंदर एलिमेंट्स आ रहे हैं वो आपकी मर्जी है, आप कुछ भी रख सकते हो। अब क्या करेंगे, अब इस पर रिस्ट्रिक्शन लगाएंगे कि a diagonal matrix, a diagonal matrix is said to be, is said to be scalar if all, all principal diagonal, principal diagonal elements are equal. अब देखो पहले कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं थी, अब रिस्ट्रिक्शन लगा दी कि diagonal matrix होनी चाहिए, उसके अंदर भी जो प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट्स आ रहे हैं वो सारे के सारे क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। फॉर एग्जांपल ये डायगोनल थी, इसी के अंदर अगर हम थ्री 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 बाकी को जीरो जीरो रख दो, ठीक है, जो यहाँ जितने भी एलिमेंट आएंगे थ्री क्रॉस थ्री में बाकियों को जीरो रखोगे और ये प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट सेम रख दोगे तो ये matrix क्या बन जाएगी आपकी, Scalar Matrix. यानी कि अब diagonal matrix के अंदर सब पार्ट्स हम स्टडी कर रहे हैं, ठीक है जी। इसी तरह से जो सेकंड इसका सब पार्ट आप स्टडी कर सकते हो वो आएगा Identity Matrix. डायगोनल से जब स्केलर पे गए तो हमने प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट्स के ऊपर क्या रिस्ट्रिक्शन लगा दी कि सभी को सेम रखो, एलिमेंट आप कोई भी उठा सकते हो, कि सबके सब सेम होने चाहिए। आपके पास चॉइस है, थ्री रखो, फोर रखो, कोई भी रियल नंबर रख सकते हो, कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर रख सकते हो, आपके पास वो चॉइस है। लेकिन आइडेंटिटी के अंदर Identity Matrix जब बनाएंगे तो उसको भी हम रिस्ट्रिक्ट कर देंगे कि diagonal matrix scalar matrix तो होनी चाहिए, सभी के सभी प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट्स आपके सेम तो होने चाहिए, लेकिन उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन क्या है, a scalar matrix, a scalar matrix is said to be, is said to be, uh, identity matrix, उसको आप Identity Matrix बोलोगे, If principal diagonal, principal diagonal, क्योंकि एक ही आएगा, क्योंकि आपके पास एक चॉइस थी, क्योंकि सभी के सभी एलिमेंट्स क्या होंगे, सेम होंगे, तो आपको एक एलिमेंट चूज करना था यहाँ पे, तो थ्री फोर जो मर्जी कर लो। लेकिन अब उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन क्या है कि प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट is one, इसके अंदर वन ही आप डाल सकते हो। यानी कि अगर आप कोई भी Square Matrix लेते हो एन क्रॉस एन की, तो यहाँ पे आप थ्री क्रॉस थ्री के ले लो, one zero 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 one zero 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 one, ये देखो, ठीक है। इसमें आप थ्री क्रॉस थ्री रख सकते हो, फोर क्रॉस फोर भी रख सकते हो, one zero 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 one zero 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 one zero, वो आपकी मर्जी है, आप कितने भी ऑर्डर की matrix बना सकते हो, ठीक है। उसमें three rows three column, four rows four column, N rows N column, ठीक है। कंडीशन क्या है कि Scalar Matrix में आपने स्टडी की थी प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट्स कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो, लेकिन इसके अंदर आपको क्या लेना पड़ेगा, वन लेना पड़ेगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये मेनली टाइप्स थी Square Matrices की, Diagonal Matrices, फिर बात आती है Scalar Matrix, फिर बात आती है Identity Matrix, ठीक है। अब बात नेक्स्ट हम करते हैं Triangular Matrix. नेक्स्ट है स्टूडेंट Triangular Matrix के बारे में, ठीक है। ये भी एक Square Matrix की टाइप है, तो इसको भी हम देखते हैं कि <clears throat> कैसे आप बना सकते हो। तो मेन जो बात है वो प्रिंसिपल डायगोनल की है यहाँ पे भी, ठीक है। प्रिंसिपल डायगोनल के बेस पे भी हम इसको डिफाइन करेंगे, ठीक है। तो इसमें क्या बोलेंगे हम, a square matrix, a square matrix is called triangular, triangular matrix if all elements, if all elements, ये चीज समझना, बिलो और above of principal diagonal, of principal diagonal are zero. यानी कि आपने Square Matrix ली हुई है, उसका प्रिंसिपल डायगोनल आपको पता होगा कौन सा, कि जिन जो आपके A one one, A two two, यानी कि वो एलिमेंट्स जिनकी पोजीशन क्या आ रही है, सेम रो सेम कॉलम में आ रही है, उसी रो का उसी कॉलम में, ठीक है। यानी कि जैसे कि मैं आपको बात करूं कि थर्ड रो में आपने एलिमेंट उठाया तो कोई उनसा एलिमेंट आप उठा रहे हो, थर्ड रो में जो आ रहा है थर्ड कॉलम में जो आ रहा है, ठीक है। तो ऐसे एलिमेंट्स को जो बनाओगे लाइन सेगमेंट बनेगा, उसको आप प्रिंसिपल डायगोनल बोल दोगे।
अब इसके अंदर कंडीशन हमने क्या डाल दी कि उस प्रिंसिपल डायगोनल के बिलो या अबो चेक करो कि अगर आपको एलिमेंट्स क्या मिल जाएं जीरो तो हम उसको बोल देंगे Triangular Matrix. जैसे कि एग्जांपल के लिए बात अगर हम करें, पहले हमें लेनी है Square Matrix, तो हम Square Matrix बना लेते हैं nine eight seven six five four two three one, ये हमने थ्री क्रॉस थ्री की Square Matrix ले लीजिए, ठीक है। प्रिंसिपल डायगोनल इसका कौन सा है, A one one, A two two, A three three, in elements को मिलाओगे तो ये आपका प्रिंसिपल डायगोनल मिल गया, ठीक है जी। अब हमें क्या करना है, इसके बिलो और अबो चेक करना है कि सभी के सभी एलिमेंट्स क्या होने चाहिए, जीरो। यहाँ देख सकते हो नॉन जीरो है, यहाँ भी देख सकते हो नॉन जीरो है, एक भी एलिमेंट जीरो हो जाए वो भी नहीं। यहाँ पे हमने लिखा है ऑल एलिमेंट्स, सभी के सभी जीरो होने चाहिए। तो हम क्या कर देंगे, अगर ये कर देते हैं तो भी हमारा काम चल गया, यानी कि प्रिंसिपल डायगोनल के नीचे हमने एलिमेंट्स को क्या बना दिया, जीरो बना दिया, सभी के सभी एलिमेंट्स को, ठीक है जी। इसी तरह से हम क्या कर सकते हैं, इसी के अंदर nine eight seven six five four two three one, ये प्रिंसिपल डायगोनल। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पहले हमने नीचे जीरो बनाए थे इस प्रिंसिपल डायगोनल के बिलो, अब हम क्या करेंगे, ऊपर सभी एलिमेंट्स को क्या कर देते हैं, जीरो, ठीक है। तो हमारी कंडीशन सेटिस्फाई हो गई। Square Matrix Square Matrix है दोनों की दोनों, ठीक है। फिर कंडीशन क्या बोल रहा था, प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट्स जो हैं या प्रिंसिपल डायगोनल है उसके नीचे या ऊपर जो भी एलिमेंट्स आए अगर सभी के सभी जीरो हैं तो आप उसको बोल दोगे ट्रायंगुलर। तो देखो दोनों सेटिस्फाई कर रही हैं, ठीक है। अब बात करते हैं ट्रायंगुलर के अंदर भी टाइप्स आती हैं, वो आप यहाँ ही देख पा रहे हो। तो सबसे पहली टाइप इसमें अपर ट्रायंगुलर, अपर ट्रायंगुलर और दूसरी है लोअर ट्रायंगुलर, ठीक है जी। दो टाइप्स है इसमें। अब ये बनेगी कैसे, पहले तो matrix क्या होनी चाहिए, अपर ट्राय-, ओ, सॉरी ट्रायंगुलर। फिर आप अपर ट्रायंगुलर है या लोअर ट्रायंगुलर है कैसे करोगे, क्योंकि जितने भी नॉन एलिमेंट्स हैं, जितने भी नॉन जीरो एलिमेंट्स हैं उनको मिलाओ। जैसे कि अगर आप इस Triangular Matrix की बात करो, ट्रायंगुलर है क्योंकि बिलो आपके जीरो बन रहे हैं, हम क्या करेंगे, जितने भी नॉन जीरो एलिमेंट्स हैं ये तो मिलाए हुए हैं, इनको और मिला दो सबको, यहाँ पे भी मिला लो। यानी कि जो नॉन जीरो एलिमेंट्स थे उनको मिलाने के बाद यहाँ पे जो शेप बन रही होगी वो एक ट्रायंगुलर की बन रही है, तो हमने इसको Triangular Matrix बोल दिया। इसमें कहाँ बन रही है, ऊपर अबो, तो उसको हम बोल देंगे अपर ट्रायंगुलर। यहाँ पे ये ट्रायंगुलर की शेप जो आ रही है वो कहाँ आ रही है, नॉन जीरो एलिमेंट्स को मिलाने के बाद नीचे लोअर ट्रायंगुलर, तो इस matrix को हम क्या बोल देते हैं, लोअर Triangular Matrix, ठीक है जी। तो इस तरह से हमने डिस्कस कर लिया कि इसके अंदर Triangular Matrices कौन सी हो सकती हैं और अपर ट्रायंगुलर लोअर ट्रायंगुलर उसकी टाइप्स स्टडी कर ली। मेनली जो मेन आपने ध्यान रखना है वो है Square Matrices, ठीक है, कि पहले हम Square Matrix लेंगे फिर ही आप बात कर सकते हो। अब आपसे क्वेश्चन ये हो सकते हैं कि आपको बोला जाए कि every diagonal matrix, every diagonal matrix is scalar. अगर आपको ये बोल दिया जाए, इसमें आपने बताना है कि ट्रू है या फॉल्स है, कि सभी के सभी every diagonal matrix is scalar. क्या सभी के सभी diagonal matrix स्केलर होती हैं? नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि हमने देखा था diagonal matrix के अंदर जाके हमने रिस्ट्रिक्शन लगाई थी प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट्स के ऊपर, तब जाके वो स्केलर बनी थी। तो ये क्या आ जाएगा? फॉल्स। तो ये भी ध्यान रखना है आपने, ये चीज़ें भी आपसे कभी कभार पूछ ली जाती हैं, ठीक है। फिर मैं लिख रहा हूँ कि every scalar matrix is diagonal, बिल्कुल होगा। कैसे? जितनी भी Scaler Matrix है वो डायगोनल होगी, क्योंकि डायगोनल की टाइप ही तो थी ये, डायगोनल के अंदर ही तो हमने स्केलर पढ़ा था। इसी तरह से आपसे पूछ सकता है कि scalar matrix, every scalar matrix is identity. आपको मैं बोलूं कि every scalar matrix is identity matrix, कि आप कोई एन क्रॉस एन की Scaler Matrix लेते हो तो क्या ऑलवेज वो उसी ऑर्डर की Identity Matrix बनेगी? तो इसमें ट्रू फॉल्स की बात की जाए तो ये भी आपका फॉल्स ही आएगा, फॉल्स आ जाएगा ऑप्शन। क्यों? क्योंकि Scaler Matrix के अंदर कंडीशन डालोगे कि जब हम डायगोनल से स्केलर पे गए थे तो हमने क्या किया था, प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट्स सभी के सभी सेम होने चाहिए, ये रिस्ट्रिक्शन लगाई थी। फिर जब स्केलर से आइडेंटिटी पे गए थे तो जो एक एलिमेंट सेम ले रहे थे उसके ऊपर भी रिस्ट्रिक्शन लगा दी थी कि आपने सेम भी लेने सभी के सभी और वन लेना है, ठीक है। तो इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं इससे रिलेटेड, तो आपने इनमें कंफ्यूज नहीं होना, ज़्यादातर जो कंफ्यूजन होती है वो इसी से रिलेटेड होती है, ठीक है। तो ये हमारी मेनली टाइप्स होगी आपकी Square Matrices की।